शादीशुदा शख्स को हुआ पड़ोसन से प्यार, अंधे प्यार में शख्स ने खत्म कर दिया पूरा परिवार। एक बेहद सनसनीखेज और दिल दहला देने वाली वारदात ग्रेटर नोएडा से वजूद में आई, जहां एक शादीशुदा शख्स को जब अपनी पड़ोसन से प्यार हुआ तो उस प्यार में अंधे शख्स ने अपनी बीवी और अपने दो बच्चों को मौत के घाट उतार दिया, वो भी बड़ी बेरहमी के साथ। और इस वारदात पर पर्दा डालने के लिए उस शख्स ने अपने दोस्त की भी हत्या की और उसे वहीं पर दफना दिया। इस वारदात की परत दर परत आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। Uttar Pradesh के नोएडा और कासगंज में चार साल पहले हुई चार लोगों की हत्या के मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है। आरोपी राकेश ने एक प्रेम प्रसंग के चलते ग्रेटर नोएडा में मौजूद अपनी पत्नी और दो बच्चों को लोहे की राड से मौत के घाट उतार दिया था। इसके बाद तीनों की लाशें घर के बेसमेंट में दफन कर दी गई थी। खुद को भी मरा हुआ दिखाने और पुलिस को गुमराह करने के लिए राकेश ने कासगंज में अपने दोस्त की भी हत्या कर दी थी। पुलिस ने गुरुवार रात राकेश के घर के बेसमेंट में खुदाई कर उसकी पत्नी और दोनों बच्चों के कंकाल बरामद किए हैं। राकेश के दोस्त का शव पहले ही बरामद हो चुका था। मामले में पुलिस ने मुख्य आरोपी समेत छह लोगों को गिरफ्तार किया है। राकेश ने पत्नी और दो मासूम बच्चों की लाश घर में गड्ढा खोदकर वहीं दबा दी थी। इस मामले की शुरुआत अलीगढ़ से हुई। यहां नौगांवा गांव थाना गंगीरी के रहने वाले राकेश और रूबी एक दूसरे से प्यार करते थे। दो हज़ार ग्यारह में राकेश की शादी एटा के मारहरा थाना इलाके के नगला कलुआ गांव की रहने वाली रत्नेश कुमारी के साथ हुई, लेकिन शादी के बाद भी राकेश और रूबी की मुलाकात जारी रही। दो हज़ार सोलह में रूबी Uttar Pradesh पुलिस में सिपाही बन गई और आगरा में ताजमहल की सुरक्षा में उसकी ड्यूटी लग गई थी। इस दौरान राकेश अपनी पत्नी के साथ ग्रेटर नोएडा के बिसरख थाना इलाके के पंचविहार कॉलोनी में रहने लगा। यहां उसके साथ तीन साल की बेटी अवनी और डेढ़ साल का बेटा अर्पित भी रहता था। लेकिन दो बच्चे होने के बावजूद राकेश रूबी से लगातार मिलता रहा। दो हज़ार अठारह में राकेश रूबी के सामने शादी का प्रस्ताव लेकर पहुंचा। इस पर रूबी ने राकेश के सामने यह शर्त रखी कि वो तभी शादी करेगी जब वो अपनी पत्नी और बच्चों को छोड़ देगा। तभी राकेश ने पत्नी और बच्चों को रास्ते से हटाने की साजिश रची। चौदह फरवरी दो हज़ार अठारह को यानी वैलेंटाइन डे के ही दिन राकेश पत्नी और बच्चों को बेसमेंट में लेकर गया और वहां उसने लोहे की रॉड से हमला बोल दिया। पत्नी और दो बच्चों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। इसके बाद राकेश ने तीनों की लाश को बेसमेंट में ही गड्ढा खोद कर दफन कर दिया और उसके ऊपर वहां फर्श बना दी।
पुलिस ने राकेश के साथ ही उसकी प्रेमिका रूबी को भी गिरफ्तार किया है। वहीं जांच अधिकारियों की इस मामले में पड़ताल जारी है।
थाना बिसरख में फरवरी दो हज़ार अठारह में एक गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखी गई थी, जिसको बाद में किडनैपिंग में चेंज किया गया था। एक पिता द्वारा ये सूचना दी गई थी कि उनकी बेटी और बेटी के दो बच्चे जो हैं उनको उनके दामाद द्वारा ही किडनैप कर लिया गया है। दो महीने बाद अप्रैल दो हज़ार अठारह में इनकी दामाद के मर्डर का एक केस कासगंज डोलना थाना में लिखा गया था। उसके अंदर जो विवेचना की जा रही थी कासगंज पुलिस द्वारा, उसमें कुछ चीज़ें सामने आई और उनकी टीम कासगंज पुलिस द्वारा वो टीम बिसरख थाना क्षेत्र में आ जाई और उनके द्वारा ये बताया गया कि जो लड़का जिसका मर्डर हो गया था राकेश, वो असल में जीवित है और जो कि हमारे यहाँ पे अभियुक्त है किडनैपिंग का, उसके द्वारा ये बताया गया कि इन तीनों लोगों की जो बॉडीज़ हैं वो उसके द्वारा बेसमेंट में बिसरख थाना क्षेत्र में घर में दफन कर दी गई थी। आ, सभी थाना पुलिस को साथ लेते हुए और कासगंज पुलिस के साथ आ, इनके द्वारा जो बेसमेंट है उसको खुदवाया गया, उसमें से कुछ हड्डियाँ बरामद हुई हैं और इनको फोरेंसिक स्टडी के लिए और डी एन ए के लिए भेजा जा रहा है। इसकी रिपोर्ट के बाद ही इसमें ये चीज़ सामने आएगी कि एग्जैक्टली किसकी जो बोन्स हैं वो किनकी हैं और उसी के उपरांत जो मुकदमा किडनैपिंग का यहाँ लिखा गया था बिसरख थाना में, उसको चेंज करके उपरोक्त धारा के अंदर उसमें विवेचना आगे बढ़ाई जाएगी और बाकी जो इसमें विधिक कार्रवाई है उसको भी जल्दी ख़त्म किया जाएगा।